नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड की तीन सीटों पर मतदान आज। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण, झारखंड में दूसरे चरण में राज्य की तीन सीटों चतरा, कोडरमा और हजारीबाग के लिए सोमवार को मतदान होगा। गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए भी वोट डाले जाएंगे। मतदाता सोमवार को सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक वोट डाल सकेंगे। इससे पहले सुबह साढ़े पाँच बजे मॉक पोल होगा। इसके लिए मतदान कर्मी रविवार को ही निर्धारित मतदान केंद्रों पर पहुंच गए हैं। इस चरण में सड़सठ सौ पाँच मतदान केंद्रों पर चुनाव होगा। सभी मतदान केंद्र में दो दो फोर डी कैमरे से अंदर बाहर नजर रखी जाएगी। बता दें, चतरा में 22, कोडरमा में 15 और हजारीबाग में 17 यानी कुल चौवन उम्मीदवार मैदान में हैं। इनके भाग्य का फैसला अंठावन लाख तेईस हजार सात सौ इक्कीस मतदाता करेंगे। भाजपा को वोट मांगने का अधिकार नहीं, कल्पना सोरेन। झामुमो नेत्री कल्पना सोरेन ने कहा है कि यह भाजपा बनाम जनता का चुनाव है। जैसे जैसे बूंद से सागर भरता है, वैसे ही इंडिया महागठबंधन केंद्र में सरकार बनाएगा। इस चुनाव में भाजपा को वोट मांगने का कोई अधिकार नहीं है। भाजपा अपने किए गए वादे के अनुसार पहले रोजगार दिलाने का काम करे, फिर वोट मांगे। वे रविवार को निरसा के राम कनाली काली मैदान में इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी अनुपमा सिंह के चुनाव प्रचार के लिए पहुंची थी। उन्होंने कहा है कि अभी तक के हुए चुनाव में जो रुझान आई है, उनमें से चार सीट इंडिया गठबंधन जीत चुका है। आप अपना आशीर्वाद महागठबंधन की प्रत्याशी अनुपमा सिंह को वोट के रूप में देते हैं तो धनबाद से गुंडागर्दी समाप्त हो जाएगी। कल्पना सोरेन ने कहा है कि भाजपा संविधान को बदलने का प्रयास कर रही है। वर्ष 2014 में जनता को भूल भुलैया में रखकर दो करोड़ लोगों को सालाना रोजगार देने की जुमलेबाजी कर सत्ता में आई। 2014 में किसानों की आय दोगुनी करने का झूठ सपना दिखाकर जुमलेबाजी की गई है। रांची में बारिश, कई जगह हीट वेव का अलर्ट। झारखंड के आधा दर्जन से अधिक जिलों में हीट वेव के अलर्ट के बीच राजधानी रांची में झमाझम बारिश हुई है। इससे मौसम खुशनुमा हो गया है। मौसम बदलने की वजह से लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है। आगामी कई दिनों तक झारखंड के कुछ हिस्सों में बारिश के आसार हैं। वहीं गढ़वा, पलामू, देवघर, जामताड़ा, दुमका, गोड्डा, पाकुड़ और साहेबगंज जिलों में 20 मई के लिए लू चलने की चेतावनी जारी की गई है। इन जिलों में हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया। इक्कीस मई को पलामू, गढ़वा के साथ साथ बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, देवघर, जामताड़ा, दुमका, गोड्डा, पाकुड़ और साहेबगंज जिलों में कुछ जगहों पर हीट वेव का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं झारखंड में कहीं कहीं गरज और तेज हवाओं के साथ बारिश एवं वज्रपात होने की आशंका है। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है।
ब्लैक मनी गरीबों में बांट दी जाएगी पीएम मोदी। लोकसभा चुनाव को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झारखंड में छठे चुनावी जनसभा को संबोधित किया है। पीएम मोदी के झारखंड में छठे चुनावी सभा का आयोजन घाटशिला में किया गया था। इस दौरान घाटशिला में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पारंपरिक वेशभूषा पहनाकर सम्मानित किया गया। वहीं पीएम ने सामाजिक कार्यकर्ता पद्मश्री जमुना टुडू से मंच पर बातचीत की। इस दौरान पीएम मोदी ने चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि हमारा जमशेदपुर मिनी हिंदुस्तान है। जमशेदपुर का आशीर्वाद मिलना जैसे ऐसे लगता है जैसे पूरा देश आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। प्रधानमंत्री का तस्वीर लिए कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है कि सभी अपना नाम पता तस्वीर पर लिख दे ताकि सभी को मैं पत्र लिख सकूं। इसी दौरान उन्होंने एसपीजी से तस्वीर लेने को कहा। वहीं पीएम मोदी ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि चुनाव में देश की अर्थव्यवस्था, लघु उद्योग की चर्चा होनी चाहिए या नहीं, राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर चर्चा होनी चाहिए या नहीं, लेकिन कांग्रेस को इन सभी चीज़ों से कोई मतलब नहीं है। शिक्षकों के प्रमोशन का रास्ता साफ। झारखंड हाई कोर्ट से राज्य के विश्वविद्यालय के शिक्षकों को प्रोन्नति एवं अन्य वित्तीय लाभ के मामले में बड़ी राहत मिली है। हाई कोर्ट ने सरकार के द्वारा बनाए गए परिनियम के खंड तीन की शर्त को कानून सम्मत नहीं बताते हुए इसे निरस्त कर दिया है। हाई कोर्ट के आदेश को बाद राज्य के शिक्षकों को 1 दिसंबर 2019 से अगस्त 2021 के बीच प्रोन्नति या अन्य वित्तीय लाभ उसी दिन से मिलेगा जिस दिन से उन्हें प्रोन्नति या अन्य वित्तीय लाभ देय है। इस संबंध में कलानंद ठाकुर एवं अन्य ने याचिका दाखिल की थी। याचिका में कहा गया था कि शिक्षकों की प्रोन्नति से संबंधित यूजीसी के वर्ष 2010 के नियम के तहत झारखंड सरकार ने परिनियम बनाया था। इस परिनियम में एक शर्त लगाई गई थी। इसमें कहा गया था कि 1 दिसंबर 2009 से अगस्त 2021 के बीच प्रोन्नति या अन्य वित्तीय लाभ 15 दिसंबर 2022 से देय होगा। नकली राम भक्तों की साजिश का शिकार हुए हेमंत इरफान अंसारी। विवादित बयान देकर अक्सर चर्चा में रहने वाले जामताड़ा के कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी एक बार फिर भाजपा के निशाने पर हैं। दरअसल उन्होंने गिरिडीह के गांडे की चुनावी सभाओं में पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को राम और खुद को उनका हनुमान बताया। इन सभाओं में पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन भी मौजूद थी। इरफान ने सभाओं में यहां तक कहा कि नकली राम भक्तों की साजिश का शिकार हेमंत सोरेन हुए हैं, उन्हें षड्यंत्र कर फंसाया गया। कल्पना सोरेन को सीता बताते हुए उन्होंने दावा किया है कि वह लंका का दहन करेंगी। इरफान अंसारी के बोल पर झारखंड में सियासी संग्राम मचा है। भाजपा ने उनके खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत की है। भाजपा ने आयोग से अंसारी के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा है।
प्रदूषण के खिलाफ लोगों ने खोला मोर्चा, वोट बहिष्कार की चेतावनी। गिरिडीह जिला मुख्यालय से सटे मुफस्सिल थाना क्षेत्र के औद्योगिक इलाके में फैक्ट्रियों से निकलने वाला जहरीला धुआँ स्थानीय लोगों के सब्र के बंध तोड़ रहा है। प्रदूषण की समस्या का समाधान नहीं होता देख रविवार को पाँच गांवों के ग्रामीणों ने जिला प्रशासन और जिला निर्वाचन आयोग के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। इस दौरान चतरों में एक बैठक कर ग्रामीणों ने कहा कि प्रदूषण से हम तिल तिल कर मर रहे और प्रशासन को हमारी फिक्र ही नहीं है। प्रशासन पस्त है और फैक्ट्री वाले मस्त हैं। ग्रामीणों का कहना था कि इलाके में लगी दर्जनों सरिया फैक्ट्रियों से निकलने वाला जहरीला धुआँ उनके फेफड़ों में भर रहा है। इस प्रदूषण की वजह से लोग अंधे हो रहे हैं, अपंग हो रहे हैं, लेकिन उनकी समस्या सुनने वाला कोई नहीं है। चार जून के बाद मोदी की नहीं, इंडिया की बनेगी सरकार सुप्रिया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रवक्ता और सोशल मीडिया प्रभारी सुप्रिया श्रीनेत ने कहा है कि चार जून के बाद देश में मोदी की नहीं, इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी। चार चरण के चुनाव के बाद इंडिया गठबंधन को स्पष्ट बहुमत मिल चुका है, जबकि अभी शेष तीन चरण का चुनाव होना शेष है। यह चुनाव अब एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच का नहीं रहा। इस चुनाव को जनता अब अपने हाथ में ले चुकी है। यह चुनाव संविधान बचाने वाले और संविधान को खत्म करने वालों, लोकतंत्र बचाने और लोकतंत्र खत्म करने दो विचारधारा के बीच का चुनाव है। यह देश फूलों का गुलदस्ता है, यह देश गुलदस्ता ही बना रहेगा। इसकी भी लड़ाई है। इंडिया की सरकार बनने पर झारखंड विधानसभा से पारित सरना आदिवासी धर्म कोड को लागू करेगी। एक चुने हुए सीएम हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी का जवाब झारखंड की जनता देने को तैयार बैठी है। गोड्डा के पोडैया हाट में पति ने गर्भवती पत्नी व साली पर छिड़का पेट्रोल, लगा दी आग। पोडैया हाट थाना क्षेत्र के अमवार दिकवानी गाँव में शनिवार की रात बिना दरवाजा के रूम पर सो रही दो सगी बहनों पर पेट्रोल डालकर आग लगा दी गई। इस घटना में गर्भवती महिला निशा देवी मौत घटनास्थल पर ही हो गई। वहीं मृतका की छोटी बहन 16 वर्षीय पायल कुमारी की स्थिति नाजुक बनी हुई है। वह तकरीबन 70 प्रतिशत तक जल गई है। पायल को गोड्डा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि बीती रात दोनों बहनें रूम में सोई हुई थी। आरोप है कि तभी निशा के पति विकास ने दोनों बहनों पर पेट्रोल छिड़क दिया और आग लगाकर फरार हो गया। घटना की जानकारी लोगों को तब मिली जब दोनों बहनें चीखती चिल्लाती बाहर निकली। गढ़वा में पुलिस ने मजदूरों को भूखे प्यासे 10 घंटे रखा। गढ़वा जिले के भंडरिया थाना के बिजका पिकेट प्रभारी निरंजन पासवान ने केंदू पत्ता तोड़कर अपने घर लौट रहे 15 मजदूरों को भूखे प्यासे बिजका पिकेट में 10 घंटे हिरासत में रखा है। आरोप है कि पिकेट प्रभारी ने मजदूरों से केंदू पत्ता तोड़ने के एवज में दस हजार रुपये लेने के बाद देर शाम उन्हें छोड़ा।
वहीं पिकेट से छोड़ने के दौरान केंदुपत्ता के एक खास संवेदक के सेंटर में केंदुपत्ता बेचने की चेतावनी दी गई। ऐसा नहीं करने वाले ग्रामीणों को केंदुपत्ता चोरी के आरोप में जेल भेजने की धमकी भी दी गई है। दरअसल घटना शनिवार की सुबह की है। रविवार को पूरे मामले की जानकारी देते हुए ग्रामीणों ने बताया है कि भंडारिया थाना क्षेत्र के फकीराडीह गाँव के रहने वाले मजदूरों ने बताया कि लोग शनिवार की सुबह गाँव के बीजका जंगल से केंदु पत्ता तोड़कर लौट रहे थे। पत्ते का बोझा भारी होने के कारण उसे बाइक व टेंपो पर लाद कर लाने के दौरान उन्हें रोक दिया गया। Jharkhand स्पोर्ट एकेडमी की स्थापना। Jharkhand स्पोर्ट एकेडमी के गठन के लिए रविवार को होटल महाराजा में रांची विधायक सीपी सिंह की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई। इसमें संस्था के संस्थापक संतोष प्रसाद की उपस्थिति में एकेडमी के गठन के लिए आम सभा की बैठक सह वित्तीय वर्ष 2024 से 29 तक के लिए Jharkhand प्रदेश के लिए कार्यकारिणी समिति का गठन व चुनाव संपन्न कराया गया। इसमें रांची के विधायक सीपी सिंह को अध्यक्ष, सेवानिवृत्त आईएएस अनिल कुमार सिंह को वरीय उपाध्यक्ष, ओम प्रकाश कश्यप, आरती कुजूर, विनय जायसवाल व संजीव विजयवर्गीय, संतोष प्रसाद महासचिव, अमर बारला, सत्येंद्र प्रसाद, कर्ण जायसवाल व सुबोध कुमार संयुक्त सचिव बनाए गए हैं। पोस्ट ऑफिस की नौकरी छोड़ युवक बना साइबर ठग। देवघर एसपी राकेश रंजन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर साइबर थाने की पुलिस ने कुंडा व मधुपुर थाना क्षेत्र बावन बीघा मोहल्ले में छापेमारी कर तीन साइबर संदिग्धों को गिरफ्तार किया है। इन लोगों के पास से पुलिस ने पाँच मोबाइल सहित चार सिम कार्ड व आठ एटीएम कार्ड जब्त किया है। जानकारी के अनुसार गिरफ्तार साइबर आरोपितों में कुंडा थाना क्षेत्र के गौरीपुर गाँव निवासी दीपक कुमार मंडल सहित बबलू कुमार व गिरिडीह जिले के अरगा घाट राजपूत मोहल्ला निवासी टिंकू कुमार दास शामिल है। इन लोगों के पास से बरामद मोबाइल व सिम कार्ड खंगालने पर पुलिस को ग्यारह क्राइम लिंक मिले हैं। गांडे विधानसभा उपचुनाव को लेकर जिला प्रशासन तैयार। गांडे विधानसभा उपचुनाव में शांतिपूर्ण माहौल में चुनाव संपन्न कराने की सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। रविवार के सुबह छह बजे से ही गिरिडीह कॉलेज के पास दो, गिरिडीह झंडा मैदान में एक और पचम्बा स्थित कृषि विज्ञान केंद्र में बनाए गए एक डिस्पैच सेंटर से कड़ी सुरक्षा के साथ सभी पोलिंग पार्टी को ईवीएम समेत चुनाव संबंधी सामग्रियों के साथ बूथों तक रवाना किया गया। इसी दौरान गिरिडीह के डीसी नमन प्रियेश लकड़ा और एसपी दीपक कुमार शर्मा खुद मौजूद थे। उन्होंने सभी मतदान कर्मियों को चुनाव से संबंधित विस्तृत जानकारी देने के बाद उन्हें उनके बूथों तक रवाना किया है। कोडरमा में जुड़वा बच्चों को जन्म देने के बाद महिला की मौत। कोडरमा सदर अस्पताल में प्रसव के लिए आई महिला के रविवार को प्रसव के बाद मौत हो गई है। इस दौरान महिला ने जुड़वा बच्चों को जन्म दिया है। दोनों नवजात बच्चे सही सलामत हैं। इस घटना के बाद मृतक के परिजनों ने इलाज में लापरवाही बरतने का आरोप लगाते हुए जमकर बवाल काटा है। जानकारी के मुताबिक हजारीबाग जिले के बरकट्टा थाना क्षेत्र के बरका गागो निवासी राहुल यादव अपने 24 वर्षीय पत्नी काजल कुमारी को प्रसव पीड़ा होने के बाद शनिवार की शाम को सदर अस्पताल में भर्ती कराया।
जहां डॉक्टर द्वारा सिजेरियन से महिला का प्रसव कराया गया। प्रसव के दौरान महिला ने दो बच्चों को जन्म दिया। रविवार की सुबह अचानक महिला का तबीयत बिगड़ने के बाद उसकी मौत हो गई। घटना के बाद मृतक के परिजनों ने इलाज में लापरवाही बरतने का आरोप लगाते हुए जमकर हल्ला किया है। इधर प्रसव के बाद महिला की मौत के बाद स्वास्थ्य विभाग एक्शन मोड में दिखा है। विभाग ने आरोपों में घिरे डॉक्टर सहित तीन स्वास्थ्य कर्मियों को सेवा मुक्त कर दिया है, जबकि पांच अन्य से स्पष्टीकरण मांगा गया है। पीएम मोदी ने जमशेदपुर के सुमन की पेंटिंग की तारीफ की। पीएम मोदी ने रविवार उन्नीस मई को झारखंड के घाटशिला के मयूर भंडार ताम्र प्रतिभा मंच मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने जमशेदपुर के चित्रकार सुमन प्रसाद की पेंटिंग की तारीफ की है। पीएम की नजर दूर से ही उनकी तीन गुना तीन फीट की इस पेंटिंग पर पड़ी। उन्होंने कहा है कि यह एक बेटी बढ़िया चित्र बनाए लेकर आई है। पीएम ने अपनी सुरक्षा में लगे एसपीजी के जवानों को कहा है कि वह पेंटिंग प्रतिभा से ले ले। धन्यवाद।